omshanti. चार अक्टूबर की श्रद्धा में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि बाप के साथ द्वारा पवित्रता रूपी स्वधर्म को, स्वधर्म, अपना धर्म, निजी धर्म को सहज पालन करने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भव। आत्मा का स्वधर्म पवित्रता है, आत्मा प्योर है। लेकिन जब आत्मा शरीर में आती है तो आत्मा शरीर समझ करके अपने आप को इस गलती में या गलत फहमी में जब आती है तो शरीर समझने से वो शरीर की इच्छाओं को मैं समझ लेती है, अपनापन समझ लेती है, मैंपन समझ लेती है, जिस कारण से वो अपवित्र मार्ग पर चल बैठती है। तो परमात्मा इसलिए धरती पर आते हैं ताकि वो उसे आत्मा अभिमानी बनाए, देह अभिमान से हटाएँ। तो आत्मा का स्वधर्म पवित्रता है, अपवित्रता पर धर्म है, शरीर का धर्म अपवित्रता है। जब स्वधर्म का निश्चय हो गया तो पर धर्म हिला नहीं सकता। स्वधर्म में आत्मा पवित्र हूँ, ये शरीर की इच्छाएँ, शरीर की जो भी हमारे अंदर लालसा है वो मुझे खींच नहीं सकती अपनी तरफ। मैं शरीर से डिटैच्ड हूँ। बाप जो है जैसा है, अगर उसे यथार्थ पहचान कर साथ रखते हो तो पवित्रता रूपी स्वधर्म को धारण करना बहुत सहज है। परमात्मा क्या हैं? निराकारी हैं, विचित्र हैं, विदेही हैं, बिना देह के हैं। हम भी ऐसे होते थे जब हम परम धाम में थे। तो परमात्मा कहते हैं अगर उसे यथार्थ पहचान कर, किसको? परमपिता परमात्मा को साथ रखते हो, उनको निराकारी स्वरूप में याद करते हैं, तो पवित्रता रूपी स्वधर्म को धारण करना बहुत सहज है। क्योंकि साथी सर्वशक्तिवान है, परमात्मा सर्वशक्तिवान है, जिसके साथ हम चलते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, खाते हैं, पीते हैं। तो हमारे अंदर अगर सर्वशक्तिवान के साथ हम साथी हैं तो हमारे अंदर फिर कोई भी कमजोरी का संकल्प आ नहीं सकता। सर्वशक्तिवान के बच्चे मास्टर सर्वशक्तिवान के आगे अपवित्रता आ नहीं सकती। अगर आप किसी बहुत ही रॉयल इंसान के साथ में चल रहे हो तो आपका उठना बैठना, खाना पीना, रंग ढंग आपका बदल जाता है, राइट? तो आप उसके जैसे बिहेव करोगे, आपका बोलने का तरीका अलग हो जाएगा। वैसे ही परमात्मा को अगर अपना साथी बना दें, परमात्मा की याद में हर कर्म करें, सोचें, बोलें, तो कैसा होगा? अगर संकल्प में भी माया आती है तो ज़रूर कोई गेट खुला है, अर्थात निश्चय में कमी है। क्या निश्चय में कमी है? कि मैं आत्मा हूँ हंड्रेड परसेंट। पहला तो ये प्रैक्टिस की कमी है, जिस कारण से देह अभिमान आ रहा है। और परमात्मा में फिर कनेक्शन बैठना तभी हो पाता है जब हम आत्माभिमानी हंड्रेड परसेंट होते हैं। थोड़ा ज़्यादा देहाभिमान हुआ और वहीं पर निश्चय टूटा। omshanti.